तो भाई 2022 के वल तीन दिन का मेमान रह गया है और साइध इसके बाद आप लोगों की सर्दियों की छूटी भी पढ़ जा है तो भाई आप लोगों के लिए कैसा रहा है कोमेंट सेक्शन में लिखके जूरूर बिताना हमारे लिए तो ठीक ठाग रहा हमने एक लाग सब्सक्र किया मतलब अच्छा साल रहा अपने लिए तो बाकी 2023 भी अपने लिए खास रहने वाला है क्योंकि आप लोगों का साथ रहेगा तो भाई हर साल अपने लिए बहुत ज्यादा स्पेसल रहेगा तो भाई आज इस वीडियो में हम अपनी टो फाइब गेम सीरीज को फिससे कं होगे तो जो टो फाइब गेम से उनको ट्राइब करना मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा बाकी आपकी अकोडिंग टो फाइब इंडियन ट्रक गेम्स कौन कौन से हैं कोमें सेक्शन लिए जूरूर बताना ठीक है ज्यादा बोला नहीं जा रहा मैं मतलब मु तो चलो अभी अपनी गेम लिस्ट पर चलते हैं आज के मारी लिस्ट में जो पांच पे नंबर पर गेम आता है उसका नाम है इंडियन ट्रक ओफरोड सिमुलेटर इस गेम का साइज मातर 66 MBA और साथ इस गेम को 3.8 डेटिंग पॉइंट्स मिले है आउट ओफ फाइव जो क क्यिकि बंदों के पास होता ही है ईस गेम में मिलने वाले gameplayG modes की तो इस गेम में आप लोगों को totally दो परकार के gameplayG modes मिलते हैं पहला है , पॉरी तरह से ओफ लाइन है और्फ डाउनलोड करने की जुरूत है उसके बाद आहो को थोड़ी जी भी इंटर्नेट की जुरूत नही और steering wheel जो आपको खेलते टाइम मज़ा देंगे एक तरह से कहूं गेम है तो छोटे साइज का लेकिन खेलते टाइम आप लोगों को मज़ा आएगा और कुछ टाइन के लिए आप खेल सकते हो ग्रैफिक्स वालटी भी ठीक ठाग मिल जाती है तो यदि आप इस गेम को ट्राइ इस गेम को अब तक कि एक मिलियन से ज्यादा यूजर ने खेला है और डाउनलोड किया है यह गेम स्टाइज दिसंबर 2019 को रिलीज हुआ था और इसको खेलने के लिए भी आपको एंडुड 5.0 की जुरूद परने वाली है यह गेम भी टोटली ओफलाइन एक बाट डाउनल जाता है साथी तीन प्रकार के कैमरा एंगल्स आपके गेमप्ले को बहतरी बना देते हैं और इनमें एक जबरदस्त कैमरा एंगल है इंटेरियर जो आपको बहुत ज्यादा अच्छा लगेगा साथी यहां पर आप लोगों को टोटली 10 लेवल मिल जाते हैं जिनको खेलकर आप बोर्ड नहीं होगे स्टार्टिंग का लेवल बहुत ज्यादा इजी होता है और जैसे जैसे आप लेवल कंप्लीट करते जाओगे और लेवलों की हार्डनेस बढ़ती जाती है एक तरह से कहूंँ एक छोटा सा साइज वाला गेम है जिसे थोड़ी से समय के लिए आप 5 जो की बैतरीन है और इस गेम को अब तकी 1,000,000 से जादा यूजर ने डाउनलोड किया है और खेला है ये गेम नुवंबर 25-2021 को रिलीज हुआ था और इसको भी खेलने के लिए आपके पास Android 5.0 होना चाहिए ये गेम भी टोटली ओफलाइन है एक बाद डाउनलोड करो उ साधी इस डिलोपर का एक और गेम है HRTC Bus Simulator जो भी काफी चौबरदस्ट है साधी इस गेम के अंदर आप लोगों को हाई क्वाल्टी की ग्रैफिक्स मिल जाते हैं अच्छा खास सा ट्रैफिक देखने को मिलता है और रस्ते में पहाड वगयरा भी किते हुए दिखाए देते हैं तीन परकार के यहाँ पर आप लोगों को Camera Angle से मिलते हैं जिसमें Interior Camera Angle भी आप लोगों को मिल जाता है इस गेम के इंदर आप लोगों को 14 लेवल मिलते हैं जिसको आप Complete कर सकते हो Starting Easy Level से होती है और जैसे जैसे आगे बढ़ते जाओगी तो Hardness बढ़ती जाती है यहाँ पर आप लोगों को तीन परकार के Staring Control मिल जाते हैं Tilt Arrow और Staring Wheel इस गेम को आप जुरो ट्राइक कर सकते हो description में लिंक मिल जाएगा या फिर Google Play Store पर जाकर नाम से भी जर्च कर सकते हो अज की हमारी लिस्ट में दूसरे नमर पर जो गेम आता है उसका नाम है Indian Cargo Truck Simulator और इस गे 2020 को रिलीज हुआ था और ये गेम One of the best truck simulator गेम है जिसको आफ ओफ-लाइन अपने Android मोबाइल में खेल सकते हो इस गेम के अंदर आप लोगों को टोटली दो परकार के गेम प्लेइंग मोड्स मिल जाते हैं पांस परकार के Indian Truck Drive करने के लिए मिलते हैं और इस गेम के अंदर इस गेम में आप लोगों को तीन परकार के staring control मिल जाते हैं टिल्ट एरो और staring wheel इस गेम में आप लोगों को पंदरा level मिलते हैं जो आपको बोर नहीं होने देंगे साटिंग यहां पर भी आप लोगों को कम distance वाले level से करनी होती है और जैसे-दैसे आगे बढ़ते जाओगे आपकी difficulty बढ़ती जाती है इसको आप जुरू टाइक कर सकते हो ये game one of the best game है इसमें graphics quality भी आप लोगों को आच्छी मिलती है camera angles भी बढ़िया मिलते हैं इस game को 4.0 rating points मिलें out of 5 जो की बैदरीन है और 1 million से ज्यादा यूजर ने इस game को download किया है और खेला है ये game 27 January 2021 को release वा था और उसके वाद से one of the best Indian truck generator game है इस game के अंदर आप लोगों को totally 2 परकार के Indian truck drive करने के लिए मिल जाते हैं तीन परकार के gameplay modes मिलते हैं high quality के graphics मिलते हैं चार परकार के camera angles मिलते हैं जिसके अंदर आप लोगों को बहुत ही जबरदस्ट helper view वाला camera angle भी देखने को मिल जाता है तीन परकार के steering control मिल जाते हैं और इसके अलावा आप लोगों को इस game के अंदर बहुत बड़ा map देखने को मिलता है dynamic timing चलता रहता है दिन रात होती रहती है और यहाँ पर आप लोगों को ओफरोड, hilly, village, city और countryside सब परकार के रसे देखने को मिल जाते हैं तीन परकार के होन मिलते हैं जो आपको बहुत ज़्यादा मज़ा देंगे टोटली मिला अगर का हूँ one of the best इंडियां ट्रक सेमिलेटर गेम है इसको तो आप लोगों को ज़रूर खेलना चाहिए है तो यह एक बाट टाय कर लेना और आप इसमें कुछ करेक्शन करना चाहते हो तो कोमेंट सेक्शन में लिए जुरूर बता देना बाइक की आज की वीडियो को खतम करते हैं I hope वीडियो अच्छे लिगे होगी अच्छे लिगे है तो लाइक करना अच्छे नहीं लगी तो भी लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना नोटिकेशन वैल को उन करना तो मिलते हैं वो जो लेक नहीं वीडियो के साथ तब तके लिए बाई बाई जाहिंद